Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के बारे में बात करने वाले हैं। पिछले तीन चार दिनों से कुछ हलचल होना शुरू हुई है और इसमें क्या है कि दो दिन से लगातार बैठक हो रही है। पिछले कल भी बैठक हुई और अब जो है वो जो पेंडिंग पोस्ट कोड हैं उसके बारे में लगातार कुछ ना कुछ अपडेट आ रही है। तो अब जो है वो तीस पोस्ट कोड ऐसे हैं जो लटके हुए हैं। तो इसमें स्टेट विजिलेंस से रिपोर्ट मांगी है राज्य चयन आयोग ने। और इसमें क्या है कि कुछ ऐसे पोस्ट कोड हैं जिन पे जांच ऑलरेडी हो चुकी है, कुछ जो है अभी जांच के दायरे में है। तो इसके बारे में भी रिपोर्ट में राज्य चयन आयोग को विजिलेंस बताएगा कि कौन-कौन से जांच के दायरे में है। क्योंकि एक अपडेट मैंने आपको बताई थी जहां पे सरकार ने एक लेटर में मेंशन किया था कि अभी हम लाइनमैन पोस्ट कोड 971 का रिज़ल्ट नहीं निकाल सकते हैं क्योंकि वो भी जांच के दायरे में है। और बाकी एक और चीज़ देखी जा रही है कि जो नया गठित आयोग है वहाँ पे स्टाफ और क्या-क्या संसाधनों की ज़रूरत पड़ेगी उस पे भी रिपोर्ट तैयार हो रही है। और आपने इंटरव्यू तो देखा होगा जहाँ पे बताया गया है कि राज्य चयन आयोग की वर्किंग जो है वो जनवरी से स्टार्ट हो जाएगी। तो पेंडिंग रिज़ल्ट भी अब आपको यहीं से देखने को मिलेंगे राज्य चयन आयोग से। और उसके बाद एक बार जब पेंडिंग रिज़ल्ट आ जाएंगे तो उसके बाद एक चीज़ तो ये क्लियर हो जाएगी कि अब पुराना काम कोई नहीं बचेगा और डायरेक्ट नई भर्तियों की बात होगी। और अभी तक क्या था कि H P P S C Shimla चाहता तो इनमें से कुछ जो पेंडिंग रिज़ल्ट थे जिन पे विजिलेंस की क्लियरेंस मिल जाती उनको भी निकाल सकते थे, लेकिन उन्होंने भी अपना प्रोसेस बहुत धीमा रखा और जो गिनी चुनी क्लास थ्री की भर्तियां उनके पास पहुंची उन्होंने उनको भी टाइम से एडवर्टाइज़ नहीं करा। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से एक पूरा साल जो है वो बर्बाद हुआ है और इसकी जिम्मेवारी लेने वाला कोई इंसान नहीं है, क्योंकि हो सकता है कि आपको 2024 में अच्छी खासी वैकेंसी भी देखने को मिल जाए, लेकिन 2023 कोई वापस नहीं कर सकता और लाइफ में ये साल कभी वापस नहीं आएगा। तो अब देखते हैं कि जनवरी में क्या होता है, हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग की वर्किंग किस तरह से स्टार्ट होती है और क्या यहाँ पे जो है एग्ज़ाम करवाया जाता है, क्या जो ओटीए का पायलट बेसिस पे एग्ज़ाम ये कंडक्ट करवाने वाले हैं वो जनवरी में ही हमें देखने को मिल जाएगा, क्योंकि वहीं से क्लियर होगा कि क्या पॉसिबल है हिमाचल में ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना और कितनी यहाँ पे कैपेसिटी है, उस हिसाब से पूरा सिस्टम बनेगा। तो बहुत सारे अभी हर्डल हैं, ऐसा नहीं है कि हर एक चीज़ क्लियर हो चुकी है। उसके आगे हर्डल है कि इलेक्शन होने हैं तो आचार संहिता भी आपको हिमाचल में देखने को मिलेगी। अगर उससे पहले पहले वैकेंसी निकल जाती है तो एग्ज़ाम पे तो कोई फ़र्क नहीं रहता है, लेकिन अगर वैकेंसी एडवर्टाइज़ नहीं होती है तो आचार संहिता के बीच में वैकेंसी नहीं आती हैं। एग्ज़ाम कंटिन्यूसली चले रहते हैं लेकिन वैकेंसी नहीं आएंगी। तो यही है अब सरकार के पास जो मौका अगर वो चाहती हैं तो वो आचार संहिता से पहले पहले एडवर्टाइजमेंट निकालें, ताकि क्लियर तो हो कि हिमाचल में 2024 में कुछ वैकेंसी आने वाली है, नहीं आने वाली। क्योंकि H P P S C Shimla से कुछ ज़्यादा उम्मीद नहीं है, क्योंकि उन्होंने एक एक दो दो दस आठ ग्यारह करके वैकेंसी निकाल दी हैं। जितने उन्होंने एडवर्टाइजमेंट अभी तक निकाल दिए हैं उस हिसाब से तो मुझे लगता है कि 2024 का जो जून जुलाई तक का कैलेंडर जो है वो उनका डन हो चुका है। तो वहाँ से जो भी अब एडवर्टाइजमेंट आएगी वो लंबा जाएगी। तो उससे अच्छा है कि अगर राज्य चयन आयोग सेट के माध्यम से यहीं वैकेंसी निकालता है या पायलट बेसिस पे पहले कुछ एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाते हैं तो वही अच्छा रहेगा। बाकी आपको क्या लगता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।